Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Pragati. आज मैं आपके साथ एक नॉर्मल साड़ी को कैसे टक इन कर सकते हैं, कैसे ड्रेप कर सकते हैं, वही शेयर करने वाली हूँ। ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरी एक सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट किया था कि हम लोग नॉर्मल साड़ी को कैसे पहन सकते हैं, कैसे उसकी नीचे वाली जो प्लीट्स है वो बना सकते हैं, कैसे पल्लू की प्लीट्स को बनाते हैं। अगर आप साड़ी पहन सकते हैं तो वेल एंड गुड। अगर आपको साड़ी पहनना बिल्कुल भी नहीं आता और आप एक बिगनर हैं और आप साड़ी को पहनना चाहते हैं, अच्छे से ड्रेप करना चाहते हैं, तो बिल्कुल ये वीडियो आप ही के लिए होने वाला है। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
ये मेरी मदर इन लॉ की साड़ी है जिसको मैंने अपने स्टाइल में यूज़ किया है। आज मैं आपको बिल्कुल बेसिक से saree draping करना बताऊंगी। इसमें सबसे पहले मैंने यहाँ पर पेटीकोट को पहन लिया है और जो पेटीकोट की सारी प्लीट्स हैं हमने उसको पीछे कवर कर दिया है, जिससे कि आगे प्लीट्स ना आए। अगर आप नेट की साड़ी पहन रहे हैं तो पेटीकोट को आगे बेली बटन के पास भी बांध सकते हैं, जिससे कि आपका साइड का पार्ट नहीं दिखेगा। यहाँ पर हम सबसे पहले एक साड़ी की बेसिक टकिंग को कंप्लीट कर लेंगे। एक राउंड घुमाते हुए साड़ी के बेस को रेडी कर लेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। मैं हमेशा साड़ी को ड्रेप करने से पहले अपनी हील्स को पहन लेती हूँ। जब भी आप साड़ी पहने सबसे पहले अपनी हील्स को पहन लें, जिससे कि आपकी साड़ी पहनने के बाद कभी भी ऊंची नहीं लगेगी। अब मैंने यहाँ पर पल्लू का मेज़रमेंट लेने के लिए साड़ी को एक राउंड घुमा लिया है और अपने शोल्डर पर लेते हुए मैं आपको बता रही हूँ, आपको अगर आपको प्लीट्स बना के पल्लू को कैरी करना है तो इतना लेंथ रखेंगे जितना मैं अभी दिखा रही हूँ। अगर आपको ओपन पल्लू रखना है तो इससे थोड़ा सा छोटा पल्लू रखेंगे। अब मैं आपको बताती हूँ साड़ी के कमर वाले जो साइड वाले पार्ट की फिनिशिंग है वो कैसे अच्छी आती है। यहाँ पर आप पिन भी लगा सकते हैं, बट मैं पिन कभी भी नहीं लगाती हूँ, अवॉइड करती हूँ। पिन लगाने से साड़ी ख़राब हो सकती है। जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, साड़ी को यहाँ राउंड राउंड घुमाते हुए साइड में यहाँ पर टक कर लेंगे तो इससे आपकी शेप काफ़ी अच्छी आएगी और आपको पिन भी नहीं लगाना पड़ेगा। आप चाहें तो सेफ्टी पिन का यूज़ कर सकते हैं, बट मैं सेफ्टी पिन का यूज़ नहीं करती हूँ। जो मैं तरीका यूज़ करती हूँ वो मैं आपको बता रही हूँ। आप दोनों चीज़ें ट्राई कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम प्लीट्स बनाएंगे। प्लीट्स के लिए मैं आपको यहाँ पर दो तरीके बताने वाली हूँ। फर्स्ट तरीका ये है, अपनी फिंगर्स को टू फिंगर आगे की टू बैक की डिवाइड कर लेंगे और वन बाय वन करके प्लीट्स बनाएंगे, जैसे कि मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पर देखिए वीडियो में। फर्स्ट वाली प्लीट्स को हम हमेशा थोड़ा सा बड़ा रखते हैं, जिससे कि जब भी आप देखते होंगे जो हमारी फर्स्ट वाली प्लीट्स है वो हमेशा ऊंची हो जाती है या हमेशा राइट साइड की तरफ जाती है, तो ऐसा करने से वो नहीं जाएगी। मैं हमेशा यही ट्रिक्स फॉलो करती हूँ। फर्स्ट वाली प्लीट को थोड़ा सा बड़ा रखती हूँ और बाकी प्लीट से उसको थोड़ा सा नीचे करके टक इन करती हूँ, जैसा कि मैं अभी आपको दिखाऊंगी। धीरे धीरे करके इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए हम सारी प्लीट्स को रेडी कर लेंगे।
तो यहाँ पर आपको मैं फर्स्ट वाली प्लीट दोबारा ओपन करके दिखाती हूँ। इसको थोड़ा सा दोबारा से फिनिशिंग देने के लिए ठीक करेंगे। इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेंगे और ऊपर से बाकी प्लीट्स के अकॉर्डिंग थोड़ा सा इसको नीचे रखेंगे, जिससे कि फर्स्ट वाली प्लीट की फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आएगी। ये देखिए, अभी यहाँ पर सारी प्लीट्स को हम एक साथ गैदर कर लेंगे। सारी प्लीट्स को एक साथ गैदर करने के बाद अब हम बेली बटन के बीचों बीच इसको टक कर लेंगे। टक करने के बाद आप यहाँ पर इसको सेफ्टी पिन से अंदर से अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। पर मैं अभी इसको यहाँ पर सिक्योर नहीं करूँगी क्योंकि मैं अभी आपको यहाँ पर दूसरा तरीका बताने वाली हूँ। तो देखिए, जो फर्स्ट वाले तरीके से हमने प्लीट्स बनाई है, फिनिशिंग कितनी अच्छी आई है। तो चलिए आइए अब मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ। इसके लिए हम अपनी जो हाथों की फिंगर्स है उसको कैसे रखेंगे, थ्री फिंगर्स को एक साथ रखेंगे और जो सबसे छोटी वाली फिंगर है, लास्ट वाली और थंब, उसको बेस लेते हुए उसी तरीके से हम प्लीट्स को बनाएंगे। ये देखिए मैं कैसे बना रही हूँ। फिंगर्स में हम इसको टक करेंगे, फिर थंब के पास टक करेंगे, फिर अगेन दूसरी प्लीट फिंगर के पास टक करेंगे, फिर अगेन थंब के पास टक करेंगे। इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए हम सारी प्लीट्स को रेडी कर लेंगे। इस वाले प्रोसेस से प्लीट्स एकदम परफेक्ट आती हैं और अगर आपकी हैवी साड़ी है तो उसकी प्लीट्स को भी आप आराम से होल्ड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे अच्छा तरीका है ये। अगर आपको साड़ी पहनना बिल्कुल भी नहीं आता है तो थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा। दो या तीन बार आप इस तरीके को फॉलो करेंगे या ट्राई करेंगे तो फिर आपको साड़ी ड्रेप करना अच्छे से आ जाएगा। एक बार में थोड़ा मुश्किल होगा, दो या तीन बार आप साड़ी को ट्राई करेंगे तो आप अच्छे से साड़ी को ड्रेप कर पाएंगे। सारी प्लीट्स को अच्छे से गैदर करने के बाद एक फिनिशिंग कर लेंगे। सब फिनिशिंग होने के बाद इसको भी हम बेली बटन के पास बीचों बीच टक कर लेंगे। यहाँ पर भी मैं फर्स्ट वाली प्लीट को देखिए थोड़ा सा नीचे करूँगी, जिससे कि उसका लुक और भी अच्छा आएगा, वो थोड़ी ऊंची उठी हुई नहीं लगेगी। टक करने के बाद सारी प्लीट्स को हम एक साथ अच्छे से मैनेज कर लेंगे। मैनेज करने के बाद उसे बीचों बीच सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। ये देखिए हमारा साइड का लुक कितना अच्छा आया था। सेफ्टी पिन से सिक्योर करने के बाद हमारा ये प्लीट्स वाला प्रोसेस है जो फ्रंट की, वो अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको एक टिप और बताती हूँ। अगर आपकी कोई भी सिल्क की या हैवी साड़ी है तो इस तरीके से अपनी प्लीट्स को उठाते हुए नीचे से एक साथ गैदर करते हुए उसको गोल करके फोल्ड करेंगे तो जो नीचे की प्लीट्स हैं वो बिल्कुल सेम रहेंगी, बिल्कुल एज इट इज़ जैसे ऊपर की रहती हैं, बिल्कुल अच्छी फिनिशिंग आएगी। मैं इस तरीके से ही करती हूँ। और अगर आपके पास कोई है सिस्टर या हस्बैंड नीचे से, उनसे भी ये प्रोसेस को आप फॉलो करा सकते हैं।
तो चलिए अब पल्लू की प्लीट्स बना लेते हैं। प्लीट्स बनाने के लिए हमारा जो नीचे वाला बॉर्डर है उसके कॉर्नर को लेकर हम प्लीट्स बनाना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि वो हमारा ऊपर की तरफ आएगा। उसी तरीके से जैसे मैंने आपको बताया था फर्स्ट वाले प्रोसेस से प्लीट्स को बनाना, दो फिंगर्स को डिवाइड करके आपस में वन बाय वन करके प्लीट्स को एक साथ गैदर करेंगे और प्लीट्स को बना लेंगे।
एक आप इस प्रोसेस को फॉलो करके प्लीट्स बना सकते हैं। अगर आपको ये थोड़ा डिफ़िकल्ट लगता है तो मैं एक बिल्कुल इजी तरीका आपको बताती हूँ, उस प्रोसेस से भी आप प्लीट्स को बना सकते हैं। तो आइए चलते हैं दूसरे तरीके से हम प्लीट्स को कैसे बनाते हैं। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, बॉर्डर वाले पार्ट को लेकर इस तरीके से जितना आपको स्टार्टिंग का चौड़ा या पतला बॉर्डर चाहिए उसको ले लेंगे। उसके बाद एक के बाद एक, जैसे कि हम फोल्ड करते हैं सेम साइज़ की प्लीट्स को लेकर एक के बाद एक फोल्ड करते हुए इसी तरीके से हम इस पल्लू को रेडी कर लेंगे। ये देखिए कितना इजी तरीका है। इस वीडियो को देखने के बाद भी अगर आपको saree draping में कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे comment box में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल आपके लिए रहा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो ये बिल्कुल ईजी तरीके से हमारी प्लीट्स बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुकी हैं। अब हम सारी प्लीट्स को एक साथ गैदर करेंगे, अच्छे से फिनिशिंग देते हुए पल्लू को रेडी कर लेंगे। यहाँ पर एक बार में हम पल्लू की प्लीट्स को गैदर नहीं करेंगे, टू पार्ट्स में डिवाइड करके करेंगे। पहले हाफ पल्लू को लेंगे, एक साथ पूरी प्लीट्स को एक साथ गैदर करेंगे। ये कंप्लीट होने के बाद अब हम इसको ऊपर की तरफ ले जाते हुए फिर नीचे की प्लीट्स को एक साथ गैदर करेंगे। इससे हमारे पल्लू की फिनिशिंग बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी, बिल्कुल नीट फिनिश मिलेगी हमको पल्लू की। पल्लू की अच्छे से फिनिशिंग आने के बाद प्लीट्स के एक साथ गैदर होने के बाद हम उसको अपने शोल्डर पर सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। मैं इसको यहाँ पर अभी सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लूँगी और एक टाइट फिटिंग अच्छी सी फिनिशिंग हमें अपने पल्लू की मिल जाएगी। अगर आपका सिंपल ब्लाउज़ है तो इसको आप यहाँ पर टक कर सकते हैं और मेरा यहाँ पर थोड़ा डिज़ाइनर ब्लाउज़ है तो उसको मैं अंदर से टक करूँगी, अपने जो डिज़ाइन वाले पार्ट को ऊपर करके यहाँ यहाँ पर अंदर से टक कर लूँगी। ये देखिए तो कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है, बैक से भी कितनी अच्छी फिटिंग आई है। जब मैं लास्ट में आपको ओपन पल्लू करके बताऊंगी तो उसमें हमारे पल्लू की लेंथ थोड़ी लॉन्ग हो जाएगी, क्योंकि मैंने इसकी मेज़रमेंट प्लीट वाले पल्लू के अकॉर्डिंग रखी थी। जस्ट स्टाइल करके मैं आपको दिखाऊंगी। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। लास्ट में मैं आपको ओपन पल्लू कैसे रखते हैं वो भी बताऊंगी। उसके बाद दो तीन तरीके से पल्लू को कैसे स्टाइल कर सकते हैं वो तरीके मैं आपको बताने वाली हूँ। तो thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.